इन गर्मियों मैंने रात में नारियल तेल को जब ऐसे अपनी स्किन पर लगाया तो मेरी स्किन इतनी ज्यादा ग्लो कर रही थी कि मैं खुद भी बलीव नहीं कर पारी थी ये एक ऐसी honest remedy है जिसका use करने से आपको first time के बाद ही glow मिल जाता है जी हाँ बहुत ही कम ingredients है और बहुत ही ज़्यादा beneficial होती है हमारी स्किन के खोई हुए glow को वापस करने के लिए आज मैं आप सबी के साथ में शयर करूँगी कैसे मैंने मेरी स्किन की ग्लो को इंप्रूफ किया coconut oil की help से चली शुरू करते हैं पर इससे पहले अगर आपने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लें और ले चानल की खास बात यह होती है कि हम इसको खावी सकते हैं और अपने स्किन पर लगा भी सकते हैं coconut oil दोस्तों हमारी स्किन के सेल्स को टाइटन अप करने में help करते हैं और वहीं यह आपको डीप ग्लो देने में भी बहुत ज्यादा help करते हैं जब आप यहाँ पर एक चमच coconut oil ले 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 उसके बाद आपने इसके अंदर आड़ कर देना है lemon juice आप इसके अंदर आड़ करेंगे एक चमच के बराबर lemon juice यहाँ पर मैं आदे निम्बु करस आड़ कर रही हूं इसमें देखिए जब यह दोनों चीज़ें एक साथ मिलती हैं तो हमारी स्किन से सारे dirt and pollution को निकाल लाती हैं खीच कर बाहर लाती हैं और हमारी स्किन को बहुत ही ज़्यादा cool और बहुत ही ज़्यादा natural तरीके से glow करने में help करती हैं यह दो चीज़े डाल देने के बाद आपको आपका लास्ट इंग्रीजेंट इसके अंदर आड़ करना है ऐलोविरा जेल मैं यहाँ पर यह एक चमच अलोविरा जेल यूज कर रही हूं मातुट वाला एक चमच अलोविरा जेल आड़ कीजिए और फिर इसके बाद इन सभी चीज़ों को प्रॉपर मिक्स कर लीचिए दोस्तों यह एक लोशन की तरह बनेगा एक लिक्विड सा लोशन बनेगा जिसको आपने यूज करना है किसी कॉटन की हल्प से तो अब आप क्या करेंगे अब आप एक कॉटन लीचिए और इसके अंदर इसको डिप करके अच्छी तरह से इससे आपको अपने फेस को क्लीन्स करना है यह एक बहुत ही ज्यादा नैच्रल सलुशन है जिसकी मदद से हम अपने फेस की गलो को बहुत ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं तो मैंने क्या किया मैंने कॉटन को इसके अंदर अच्छे से डिप किया और उसके बाद मैंने इसको अपने फेस पर अच्छी तरह से अपलाई किया और अपलाई करने के बाद मैंने बहुत अच्छे से इसको मसाज भी किया जब आप इसको यूज करोगे ना तो आपके स्किन भी बहुत जादा स्मूध हो जाएगी नीमबू करस आपके स्किन से सारे ब्लैकनेस को दूर कर देगा और कोकरनेट आपकी तवचा को चमकाने का काम करेगा वहीं ऐलो विर आपके स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूध बनाने में हल्प करेंगी तो इन तीनों चीज़ों का यह जो मिश्टन है इसको आपने रोजाना रात में सोने से पहले अपने फेस पर अप्लाई करके मसाज करनी है तो आप इसको ट्राई कीचिए यह बहुत ही नाच्रल और बहुत ही जादा इफेक्टिव रेमेडी है अगर आपको आज की मेरी यह वीडियो हलफल लगती है तो इसको लाइक इन शेयर करना बिलकुल न भूलें थांक यू